दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel fish farming and seeds पर। Machli palan बहुत ही मुनाफे का बिजनेस है। बहुत सारे लोग इस व्यवसाय को अपनाना चाह रहे हैं, बहुत सारे लोग अपनाए हुए हैं, अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे हैं। जो लोग भी इस व्यवसाय से जुड़ना चाह रहे हैं या जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं, जो जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं यानी जुड़ने वाले हैं या जो पहले से जुड़े हुए हैं, उनके पास एक बहुत बड़ी समस्या होती है अच्छी गुणवत्ता की सीड्स का। सीड्स यानी मछली के बीज का, जो आप तालाब में स्टॉक करते हैं। अगर आपके पास अच्छी गुणवत्ता वाली, अच्छी क्वालिटी की, अच्छी वैरायटी की मछलियाँ उपलब्ध नहीं हो तो सारी मेहनत आपकी, पूरा समय, साल भर का समय, डेढ़ साल का समय, दो साल का समय बर्बाद हो जाता है। आज के वीडियो में हम इसी मछली सीड्स के बारे में आपसे कुछ शेयर करने का प्रयास करेंगे। किस तरह का बीज आपको अपने तालाब में डालना चाहिए, अच्छी गुणवत्ता वाला बीज हम कहाँ से लें कि आपके साथ धोखा नहीं हो। बहुत सारे सीड सेलर ऐसे हैं जो जब आप उनके यहाँ सीड खरीदने जाते हैं, वहाँ से सीड मंगवाते हैं तो अनेकों समस्याएँ उत्पन्न हो जाती है आपके साथ। अच्छे क्वालिटी का सीड्स नहीं देते हैं। और एक चीज़ और आप लोगों से बात करके ही मुझे पता चला है कि जब आप सीड खरीदने जाते हैं तो पूरा अनुभव नहीं होता, आपके एरिए के अनुसार कई गुना ज़्यादा सीड आपको बेच दिया जाता है सीड सेलर के अनुसार। बहुत सारे लोग तो हमको ये भी बताते हैं कि एक एकड़ का मेरा तालाब है, एक लाख बच्चा हम स्टॉक किए हैं। हमको बहुत गुस्सा आता है वैसे सीड सेलर पर जो बगैर जाने हुए, बगैर समझे हुए, बगैर पूछे हुए कि एरिया आपका कितना है और एक एक लाख, बताइए एक एकड़ के तालाब में कोई सीड सेलर कैसे एक लाख सीड स्टॉक करवा सकता है। मछली पालक जो है नए हैं उनको पता नहीं है, लेकिन जो सीड सेलर है उसको तो बताना चाहिए कि आपको कितना सीड डालना चाहिए एक एकड़ में, हाफ एकड़ में या दो एकड़ में। तो ये सारी जानकारी आपको होना चाहिए, इसी पर हम चर्चा करेंगे। और एक स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है, इस नंबर पे आप कॉल करके किसी भी तरह की मछली का सीड आप हमसे मंगवा सकते हैं। आपको उत्तम क्वालिटी का सीड मिलने वाला है। हम बेहतर क्वालिटी का जितना आपको आवश्यकता होगा हम उतना ही सीड देंगे। पैसा कमाना कहीं से उद्देश्य नहीं है। और हम आज बिहार के वैसे पांच लोगों का नाम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं जो हमसे सीड मंगवाए हैं। ऐसे बहुत सारे लोग मंगवाए हैं, लेकिन सिर्फ पांच लोगों का ही हम इस वीडियो में नाम बताने का प्रयास करते हैं। जैसे ऋषि कुमार धनबाद बिहार के रहने वाले हैं, अमरजीत जी गया बिहार के ही रहने वाले हैं, गरीबनाथ पांडे जी मुजफ्फरपुर बिहार के रहने वाले हैं। ये ब्लैक कार्प का सीड पाँच सौ पीस मंगवाए हैं। आप भी मंगवा सकते हैं, सौ पीस भी मंगवा सकते हैं, दो सौ पीस मंगवा सकते हैं दिए हुए नंबर पर कॉल करके। चौथा नाम है मनोज कुमार सीतामढ़ी, जो बिहार के रहने वाले हैं। पांचवा नाम है गुंजन कुमार छपरा, बिहार के ही रहने वाले हैं। जिस तरह से ये लोग सीड मंगवाते हैं, आप भी दिए हुए नंबर पर कॉल करके मुझसे अच्छी क्वालिटी का सीड मछली का बच्चा मंगवा करके अपने तालाब में स्टॉक कर सकते हैं। आपको एक चीज़ और, जो मछली पालक नए हैं इस व्यवसाय में पहली बार कदम रखे हैं, अभी तक उन्होंने सीड स्टॉक नहीं किया है अपने तालाब में, उनसे कहना चाहेंगे एक एकड़ का तालाब है तो मात्र पाँच हज़ार या छः हज़ार फिंगरलिंग स्टॉक कीजिए। अगर छोटा बच्चा आपको उपलब्ध होता है एक इंची साइज़ का, तो आप उसको पहले अपने नर्सरी तालाब में स्टॉक कीजिए। उसके बाद जब वह फिंगरलिंग साइज़ का हो जाए तब आप इसको कल्चर वाले तालाब में स्टॉक कीजिए। और एक एकड़ के लिए अगर एक इंच का बच्चा आपको स्टॉक करना है अपने नर्सरी में या कल्चर में ही, अगर आपके पास नर्सरी तालाब नहीं है, कल्चर में ही स्टॉक करना चाहते हैं, तो जब आप हमसे सीड मंगवाते हैं, अगर हम एक इंची साइज़ का बच्चा आपको उपलब्ध कराने के लिए बोलते हैं, तो उस पोजीशन में एक एकड़ के लिए मात्र आठ हज़ार बच्चा आप स्टॉक कीजिए। क्योंकि कुछ बच्चे आपके बर्बाद होंगे, कुछ मेढक बर्बाद करेंगी, कुछ पक्षियाँ नुकसान पहुंचाएंगी, कुछ सांप वगैरह है यह नुकसान पहुंचाएगा आपके बच्चों को। तो एक एकड़ के लिए आप फिंगरलिंग पाँच से छः हज़ार ही स्टॉक कीजिए, हम तो कहेंगे कि पाँच हज़ार ही स्टॉक कीजिए। छोटा बच्चा स्टॉक करना चाहते हैं नर्सरी तालाब में एक एकड़ के लिए तो आठ हज़ार स्टॉक कीजिए और अपने मछलियों का अच्छी तरह से ग्रोथ पाइए दोस्तों। और अच्छे सीड सेलर से ही संपर्क करके सीड लीजिए, अच्छी गुणवत्ता युक्त दिए हुए नंबर पर कॉल करके सीड मंगाएंगे, बेस्ट क्वालिटी का सीड उपलब्ध कराया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।